कक्षा 11th के सारे बच्चों को मेरा नमस्कार। मैं संतोष कुमार दांगी आज आपके लिए लेकर आया हूँ एक नया वीडियो जिसमें आप हाल ही में जो Question bank जो अपलोड किया है mp बोर्ड ने, उसी Question bank का जो ग्रामेटिकल चैप्टर है वो ग्रामेटिकल चैप्टर आज हम कवर करने जा रहे हैं। यहाँ आप देख सकते हैं कि Question bank 2020 और 21 class 11th और सब्जेक्ट इंग्लिश है, उसी ग्रामेटिकल चैप्टर को आज हम कवर करने जा रहे हैं। नीचे आप यहाँ पर ग्रामेटिकल चैप्टर देख सकते हैं और आप निश्चित है कि इसी ग्रामेटिकल चैप्टर से रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सेक्शन सी में जो क्वेश्चन दे रखे हैं आप यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक्स देख सकते हैं। सेक्शन सी ग्रामेटिकल चैप्टर है। यहाँ जो क्वेश्चन अभी mp बोर्ड ने जो अपलोड किया है उसका हम संपूर्ण प्रैक्टिस करने जा रहे हैं, है ना। प्रश्न क्रमांक फर्स्ट देख सकते हैं यहाँ पर, Holland is European country. Holland क्या है? एक यूरोपियन कंट्री है। पहला जो सेंटेंस है वो आर्टिकल का सेंटेंस है, तो इस सेंटेंस में ई वर्ड है ना, ई वर्ड वोवेल्स है, है ना। आप इस वोवेल्स वर्ड पर ध्यान नहीं देना है आपको। इसका ई का साउंड क्या है और यूरोपियन, यू पढ़ेंगे इसको या, और यह क्या हो गया आपका व्यंजन हो गया। और हिंदी वर्णमाला में व्यंजन के साथ में हमेशा ए आर्टिकल्स का प्रयोग होता है, इस बात का ध्यान रखना। इसका मतलब पहला वाला जो सेंटेंस है उसमें क्या आंसर आएगा आपका, ए आर्टिकल्स आएगा, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, they are watching movie. They are watching movie दूसरा सेंटेंस ये भी आर्टिकल का सेंटेंस है, तो एम वर्ड, एम वर्ड क्या हो गया आपका, एम। जब आप लिखेंगे यहाँ मूवी है ना, एम वर्ड, तो यहाँ एम वर्ड जो है वो वोवेल्स वर्ड है, जा रहा है ए वर्ड है ना, तो ए वर्ड यदि आ रहा है तो दे आर वाचिंग मूवी है ना, तो यहाँ इस सेंटेंस में कौन सा आंसर आना चाहिए। लेकिन यहाँ जो सेंटेंस है इस सेंटेंस का कुछ अलग अर्थ निकलेगा। यहाँ सेंटेंस में ए आर्टिकल्स का प्रयोग होगा क्योंकि एक मूवी की बात हो रही है, है ना। तो यहाँ पर कौन सा आंसर आएगा, ए मूवी, ए आंसर। दूसरा सेंटेंस देखते हैं, Suresh is boy who got a place in merit list. ये भी आर्टिकल का क्वेश्चन है, तो आर्टिकल का क्वेश्चन है, तो इस जो थर्ड नंबर का क्वेश्चन है इस सेंटेंस में क्या आएगा, the articles, the boy. Question क्रमांक फोर देखते हैं। क्वेश्चन क्रमांक फोर है, Monica is B S C student, है ना। क्वेश्चन क्रमांक फोर, क्वेश्चन क्रमांक फोर में ही तो बी, बी वर्ड क्या हो गया, बी वर्ड हो गया आपका वो कॉन्सोनेंट वर्ड है, और, और कॉन्सोनेंट वर्ड के साथ में क्या आंसर आएगा, ए आर्टिकल्स का प्रयोग होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन क्रमांक five, he is M B A. वो क्या है, एम बी ए है। इसका मतलब यहाँ पर वर्ड तो आपका एम है, है ना, तो एम वर्ड के साथ में ए वर्ड हो रहा है और ए क्या हो गया, स्वर हो गया, तो स्वर के साथ में एन आर्टिकल्स का प्रयोग। Okay, next question, next question देखते हैं, highest peak is mount, Mount Everest, है ना। तो यहाँ पर हाईएस्ट सुपरलेटिव वर्ड का प्रयोग हो रहा है, इसलिए इसमें दा का प्रयोग आएगा। किसी एडजेक्टिव के पहले यदि सुपरलेटिव वर्ड है तो हमेशा वहाँ पर दा आर्टिकल्स का प्रयोग होता है। तो the highest peak is mountain Mount Everest. Question क्रमांक सेवन, क्वेश्चन क्रमांक सेवन देखते हैं। He has not got money in his pocket, तो एनी आना चाहिए कि सम आना चाहिए? तो एक बात का ध्यान रखना, सम अफर्मेटिव सेंटेंस का साथ में प्रयोग होता है और एनी है, ये एनी हमेशा नेगेटिव सेंटेंस के साथ में प्रयोग होता है। आपका सेंटेंस क्या है? नेगेटिव है, हैज़ नॉट, नॉट आया है इसमें, इसलिए इसमें काय का प्रयोग होगा? एनी का प्रयोग होगा। हाउ फिर रिक्त स्थान है time do you take to reach your school, तो मैंने आना चाहिए कि मच। तो देखो टाइम क्या है इसमें, यहाँ पर टाइम अनकाउंटेबल है, टाइम अनकाउंटेबल है, ठीक है। इसका मतलब यहाँ पर मच का प्रयोग होगा। क्या आएगा? मच, है ना। आंसर क्या होगा? मच। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन क्रमांक नाइन, द रिक्त स्थान milk was taken for tea, तो आल आना चाहिए कि होल। तो यहाँ पर आंसर में भाई जो आंसर में क्या आएगा? होल। भाई जितना भी सारा दूध था चाय के लिए ले लिया था, है ना, जो सारा दूध, संपूर्ण दूध चाय में के लिए ले लिया था, तो क्या आंसर आएगा इसमें यहाँ पर? होल। होल मतलब होता है संपूर्ण या सारा, आल मीन्स सभी, है ना, सारा दूध ले लिया था चाय के लिए। नेक्स्ट जो सेंटेंस है, sentence number ten, the school library has रिक्त स्थान बुक्स ऑन साइकोलॉजी, है ना, तो फ्यू या लिटल, फ्यू मतलब होता है कुछ, लिटल मतलब थोड़ा, तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन आएगा आपका? फ्यू ऑप्शन। फ्यू ऑप्शन क्यों आ रहा है? द स्कूल लाइब्रेरी है, जो स्कूल पुस्तकालय है, वो सारी पुस्तकें, उसमें कुछ पुस्तकें साइकोलॉजी की पुस्तकें हैं, है ना, तो कुछ पुस्तकें, तो यहाँ पर क्या आंसर आएगा? फ्यू, है ना। इससे से बाकी के जो सेंटेंस हैं हम नेक्स्ट वीडियो में अपलोड करेंगे। प्लीज़ आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों मित्रों में, क्लासमेट्स में जितने भी सारे सभी में शेयर करें, ताकि वो जितने भी सारे ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं इनको अच्छी तरह से समझ सकें और वो भी आने वाले एग्ज़ाम में इसी प्रकार के क्वेश्चनों को ईजिली तौर पर सॉल्व कर सकें। नेक्स्ट जो क्वेश्चन रहेंगे वो हमारे नेक्स्ट वीडियो में अपलोड किए जाएंगे। Thank you for watching this video. Thank you so much.